कि बहुत हुए महिलाओं पर अत्याचार, अब लाओ BJP सरकार, ये है क्या BJP की सरकार?
बहुत मुश्किल होती है गाँव से निकल के रेसलिंग जैसे गेम में जाना, ओलंपिक्स में मेडल लेके आना। हम लड़कियाँ खुले में उड़ना चाहती हैं।
नमस्कार, न्यूज़ क्लिक में आपका स्वागत है। हम आज जंतर मंतर पर मौजूद हैं, जहां देश के दिग्गज पहलवान प्रदर्शन कर रहे हैं। तीन महीने पहले भी इन लोगों ने एक प्रदर्शन किया था बृजभूषण शरण सिंह के खिलाफ। यौन शोषण के आरोप डब्ल्यूएफआई के प्रेसिडेंट पर लगे हैं। 21 अप्रैल को थाने में, कनॉट प्लेस के थाने में शिकायत दर्ज कराई गई थी। इसमें सात महिलाओं ने बृजभूषण के खिलाफ शिकायत दर्ज की है, जिसमें कि एक लड़की माइनर भी है, लेकिन अभी तक कोई एफआईआर दर्ज नहीं हुई है। Bajrang Puniya, Sakshi Malik, Sangeeta Phogat, Vinesh Phogat जैसे पहलवान यहाँ पर मौजूद हैं। हमने उनसे बात करने की कोशिश की और जानने समझने की कोशिश की कि बड़े पद पर जो मर्द बैठे हैं, बृजभूषण शरण सिंह जैसे जो लोग बैठे हैं, वो अगर कोई अपराध कर देते हैं तो सरकार उन पर कार्रवाई करने में तेज़ी क्यों नहीं दिखा पाती है। देखिए न्यूज़ क्लिक की ये खास रिपोर्ट।
हमारी लड़ाई है कि हमने जो कंप्लेंट्स दी है लड़कियों ने sexual harassment की बृजभूषण शरण के खिलाफ, उसके ऊपर एफआईआर दर्ज हो, उनको अरेस्ट किया जाए और उसके बाद में पुलिस जो भी उचित कार्रवाई समझती है, जितना भी इन्वेस्टिगेशन करना है वो करे और देश की उच्च न्यायालय हमें न्याय दिलवाए। ये हमारी लड़ाई है। पंद्रह लड़कियों ने जो बयान दिए थे sexual harassment पे, उसके ऊपर हमें चाहिए, उसके ऊपर क्या कमेटी ने रिपोर्ट बनाई है, क्या उनको कोई फाइंडिंग नहीं मिली? अगर नहीं मिली तो हमारे खिलाफ में एफआईआर दर्ज हो, अगर मिली है तो बृजभूषण के खिलाफ में एफआईआर दर्ज हो। कोई एक तो सच है, कोई एक तो झूठ है।
बारह लड़कियों ने वहाँ जाके बयान दिए थे और अभी जो सोर्सेज के थ्रू आ रहा है वो ये आ रहा है कि क्लीन चिट मिलने मिल गई है और लड़कियों ने कोई ऐसे बयान नहीं दिए। तो वही विनेश वाली बात है, या तो फिर हमारे ऊपर कार्रवाई की जाए, अगर उनको कुछ नहीं मिला तो हमारे ऊपर उल्टी कार्रवाई की जाए कि हमने क्यों वहाँ जाके कुछ भी बोला। तो ये है कि पारदर्शिता नहीं है, कुछ भी क्लियर नहीं है, सब वो छुप छुपा के कर रहे हैं, धोखाधड़ी में रख के कर रहे हैं।
देखिए, जैसे ही हमने लोगों को वो चीज़ पता नहीं थी, क्योंकि हमने वहाँ पे जाके हमने जो हमारे खेल मंत्री उन्होंने हमें आश्वासन दिया था कि आपकी हर चीज़ सुनी जाएगी और निष्पक्ष उस चीज़ की जांच होगी और जो भी फैसला होगा वो जनता के सामने होगा। हम इस चीज़ से वहाँ से उठ के आए थे और हमने ये भी बोला था कि अगर हमारी बात सच नहीं हुई, अगर अगर हमें दोबारा धरना देना पड़ा अपने इंसाफ दिलाने के लिए तो हम दोबारा लड़ेंगे।
खिलाड़ियों को जब मेडल जीतते हैं तो आप खूब प्यार और मान सम्मान देते हैं। अब खिलाड़ी जब रोड पे बैठे हैं, अपने न्याय के लिए बैठे हैं, तो उस टाइम पे आप चुप क्यों हैं?
तीन दिन हो गए हैं, एफआईआर नहीं हुई हमारी, एफआईआर नहीं हुई है तो और किस आप लोग मीडिया के सामने आए हैं, देश के सामने आए हैं। हमारे देश में इतने बड़े उच्च न्यायालय जो बनाए हैं, एक स्वतंत्र भारत के नागरिक है, तो उच्च न्यायालय हम गए हैं, हमें पूरी पूरी उम्मीद है कि सुप्रीम कोर्ट जो है वो हमें न्याय दिलवाएगा। और जो एफआईआर जो पुलिस लॉन्च नहीं करी है तो उसके खिलाफ में भी हम जा रहे हैं कि हमारी एफआईआर लॉन्च की जाए और जो इन्वेस्टिगेशन होनी चाहिए फेयर फेयर तरीके से होनी चाहिए।
तीन महीने से पूरा ये केस चल रहा है और वो केस जिनके द्वारा उठाया जा रहा है वो खिलाड़ी हैं जिन्होंने रियो ओलंपिक के अंदर इतने बड़े मेडल जीते हैं।
और उसके बावजूद मतलब जो समय था कमेटी को जो दिया गया था, वो समय तो था केवल दो हफ्ते का, फिर उन्होंने एक हफ्ता और उसको एक्सटेंड किया, लेकिन अभी तो ढाई महीने बीत चुके हैं, ढाई महीने के बावजूद कोई रिपोर्ट नहीं है। और किसी भी तरह से जिन लोगों ने ये सवाल उठाए हैं उनको किसी भी तरह की इंफॉर्मेशन नहीं दी जा रही, उनको कहीं पे भी कॉन्फिडेंस में नहीं लिया जा रहा कि उनकी शिकायत के ऊपर क्या कार्रवाई चल रही है। तो इससे परेशान होकर जब इन्हीं को धमकियां मिल रही हैं, इन्हीं को, इन्हीं की छवि खराब की जा रही है, इन्हीं का सब खेल और करियर दाव पे लगा हुआ है, तो उसके बाद परेशान होके जब ये लोग आगे आए हैं और साथ-साथ लड़कियां एफआईआर दर्ज करवाने को तैयार हैं और हेकड़ी देखो कि हम एफआईआर भी दर्ज नहीं करेंगे।
जिनकी खुशी में पूरा देश पटाखे बजाता है, आज वो जब पहलवान यहाँ आके बैठी हैं, उनके साथ कितने लोग हैं ये भी देखने की बात है कि तालियां पीटने के लिए दुनिया है, लेकिन जब उनके साथ उनके स्ट्रगल में खड़े होने का टाइम है तो लोग ये देखते हैं कि सरकार क्या कहेगी, लोग क्या कहेंगे, हमारे साथ कोई आएगा नहीं आएगा।
जहाँ तक कि आप हरियाणा से शुरुआत करते हो, आज हमारे उत्तर भारत की बेटियां जो देश का अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर नाम रोशन करती हैं, वो जब उनके साथ यौन शोषण होगा और उनकी बात नहीं सुनी जाएगी, उनकी अपील नहीं सुनी जाएगी, दोषी के खिलाफ एफआईआर तक नहीं होगी, गांव गरीब किसान मजदूर के घर में बैठी बेटी, दूर दराज आखिरी मुहाने पर बैठी बेटी सहमेगी या नहीं सहमेगी कि जब इनकी आवाज़ नहीं सुनी जाती तो मेरी क्या सुनी जाएगी।
देखिए, ये बहुत साफ है, ये मुश्किल इसलिए है क्योंकि जो गिल्टी है और जिस पे आरोप लगाया गया है वो भाजपा का एमपी है। वो भाजपा का एमपी है और उनको पूरे के पूरे भाजपा का और शायद प्रधानमंत्री जी का आ, सहारा है, इसलिए वो ये करने की हिम्मत रख रहे हैं।
संकेत ये जा रहा पूरे देश में कि जो आ, सबसे अपेक्स बॉडीज में बैठे हुए हैं वो महिलाओं के साथ, लड़कियों के साथ कुछ भी करें तो उनके खिलाफ कार्रवाई नहीं होगी। लेकिन ये जो लड़कियां हैं जो बोलने के लिए आगे आई हैं, अपना करियर दाव पे लगा के आगे आई हैं, हम आ, इनकी बहुत प्रशंसा करते हैं कि इन्होंने इस सवाल को इस देश के सामने खड़ा किया है। और हम ये मांग भी करते हैं कि जल्दी से जल्दी एफआईआर दर्ज होनी चाहिए, लड़कियों ने जो मांग करी है, और आगे कार्रवाई उनकी एफआईआर के ऊपर भी होनी चाहिए।